गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं सुप्रिया फिर से आपका स्वागत करती हूं आपके अपने चैनल learn shortcut में। दोस्तों, कल हमने time speed and distance chapter के ट्रेन से रिलेटेड प्रॉब्लम का सेशन देखा था, जिसका लिंक आपको ऊपर आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज हम इसी चैप्टर से आगे बढ़ते हैं और इसी चैप्टर के नाव और धारा अर्थात boat and stream chapter के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस और इम्पोर्टेंट ट्रिक्स देखते हैं, क्योंकि एग्जाम के व्यू से यह चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए दोस्तों, बिना समय नष्ट किए चलते हैं हम लोग अपने सेशन की ओर। दोस्तों, इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले हम आपको कुछ कंडीशन बताते हैं। पहला कंडीशन है दोस्तों, पहला कंडीशन देखने से पहले आपको ये अच्छे से समझना पड़ेगा कि जब कोई नाव है किसी नदी में चल रही है तो नाव की गति जो है वो नदी की धारा की स्पीड से, की गति से ज्यादा होना चाहिए, तभी ये संभव है। क्योंकि आप खुद सोचिए दोस्तों, कोई नदी है उसकी धारा की चाल ज्यादा है, विपरीत दिशा से वो आ रही है, कोई नाव जो है वो जा रही है उससे कम दिशा, उससे कम स्पीड से जा रही है, तो वो नाव को आगे बढ़ने ही नहीं देगी। जब नाव को आगे बढ़ने ही नहीं देगी तो नाव जो है वो गति नहीं होगा उसमें, वो तैरेगी नहीं, वो सफर नहीं करेगी, तो ये फिर चैप्टर का कोई तथ्य ही नहीं हो जाएगा। इसलिए ये चैप्टर तभी है जब नाव की गति जो है वो धारा की गति से ज्यादा हो। तो उस कंडीशन में देखते हैं पहला कंडीशन। पहला कंडीशन बोल रहा है धारा के प्रतिकूल, या फिर प्रतिकूल को ही हम उधर प्रभावित करते हैं, या फिर इंग्लिश में इसको आप अपस्ट्रीम भी कर सकते हैं। यदि कोई नाव है पानी के बहाव की गति के विपरीत दिशा में चल रही है, मतलब मान लीजिए कि कोई नदी है उसकी धारा की गति जो है वो ये दिशा है, मान लेते हैं कि कोई नाव हो वो इस डायरेक्शन से इस डायरेक्शन में चल रही है, कोई नाव जो है वो इस डायरेक्शन से इस डायरेक्शन में आ रही है, नाव है और ये धारा का गति है। तो अगर धारा के गति के विपरीत दिशा में चल रही है तो ऐसी गति को हम लोग प्रतिकूल गति कहते हैं, या फिर इसी को आप उधर प्रवाह कर सकते हैं, या फिर इंग्लिश में आप इसी को अपस्ट्रीम भी कर सकते हैं। ऐसे कंडीशन में सोचिए दोस्तों क्या होगा, नाव जो है वो आगे बढ़ना चाहेगी, जबकि नाव की नदी की धारा जो है उस नाव को पीछे ढकेलना चाहेगी। तो इस कंडीशन में क्या हुआ कि नाव की गति जो है वो कम जाएगी, क्योंकि जितना स्पीड से वो 10 का, अगर मान लेते हैं कि वो 10 के स्पीड से आगे बढ़ने की कोशिश कर रही है और धारा का स्पीड जो है वो 2 है, तो ये 2 के स्पीड से इसको धकेलेगी पीछे की ओर, तो 10 इसका है, 2 इसका है, तो जब ये पीछे की ओर ढकेलेगी तो इसका जो 10 था वो घट जाएगा, क्योंकि ये 2 इसके प्रतिकूल लग रहा है बल, तो इसका क्या हो जाएगा, 8 हो जाएगा। इसी तरह से कहने का तात्पर्य हुआ कि जब कोई भी धारा जो है, धारा के विपरीत दिशा में कोई नाव चल रहा हो, उस कंडीशन में यदि हम नाव की गति को निकालते हैं तो नाव का गति यदि मान लेते हैं हम कि नाव की गति x kilometre प्रति घंटा है और धारा की गति y kilometre प्रति घंटा है, तो उस कंडीशन में नाव की चाल जो है वो x minus y होगी। ठीक है दोस्तों, ठीक है। अब चलते हैं इसी का दूसरा कंडीशन। पहला कंडीशन था कि नाव जो है वो धारा के विपरीत दिशा में चल रही है, तब उस कंडीशन में था कि इसका जो चाल होगा वो x minus y होगा। लेकिन दूसरा कंडीशन है जब धारा जो है वो नाव के अनुकूल चल रही हो, अनुकूल चल रही हो या फिर उसी के साथ चल रही हो, या फिर आप इसको अनुप्रवाह कह सकते हैं और इंग्लिश में आप इसी को डाउन stream कहेंगे, डाउन stream कहेंगे। इस कंडीशन में क्या होगा, अभी अभी हमने आपको बताया, मान लीजिए जो है वो नदी की धारा की चाल जो है वो इस डायरेक्शन में है, इस डायरेक्शन में है, और नाव जो है वो भी इसी डायरेक्शन में चल रही है। ये नाव है और ये धारा का डायरेक्शन, दोनों का डायरेक्शन जब सेम है तो जिस स्पीड से ये इधर की जाएगी धारा और उसको पीछे से ढकेलेगी, मतलब इसका स्पीड जो है वो बढ़ जाएगा, तो स्पीड बढ़ जाएगा। अर्थात कहने का तात्पर्य है कि यदि नाव की चाल जो है वो x kilometre प्रति घंटा हो और धारा की चाल y kilometre प्रति घंटा हो, तो उस कंडीशन में नाव की चाल जो है वो x plus y हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलते हैं आगे। दोस्तों हमने आपको पहले ही बताया यह चैप्टर भी जो है वो टाइम, स्पीड एंड डिस्टेंस से रिलेटेड चैप्टर ही है। तो यह जो चैप्टर है हम इसको भी जो है सेम फॉर्मूले के आधार पर ही लेके चलेंगे। आपको पता है इस चैप्टर का एकमात्र बेसिक सूत्र होता है दूरी बराबर स्पीड इंटू टाइम। इसी सूत्र के आधार पर हम लोग समय दूरी का math बना लेते हैं। इसी सूत्र के आधार पर हम लोग रेल से रिलेटेड क्वेश्चन को सॉल्व करके देखें। आज हम लोग इसी सूत्र के आधार पर नाव और धारा चैप्टर भी चलेंगे। देख, ठीक है दोस्तों, अभी हमने आपको दो कंडीशन बताया। पहला कंडीशन था जब धारा जो है वो नाव की नदी की धारा जो है जब नाव के विपरीत दिशा में हो, प्रतिकूल दिशा में जब उसकी दिशा हो, तो उस कंडीशन में चाल जो है x minus Y था। जबकि अगर अनुकूल में हो अर्थात डाउन stream डाउन stream में हो तो x plus y था। ठीक है दोस्तों, अब हम लोग देखते हैं जो कि हमने आपको क्या बताया कि दूरी बराबर स्पीड इंटू टाइम। ठीक है, तो हम लोग दोनों कंडीशन में देखते हैं कि जब कोई नाव जो है वो धारा के अनुकूल कोई दूरी को तय करता है तो उस दूरी को तय करने में लगा हुआ समय क्या होगा। ठीक है दोस्तों, मान लेते हैं समय तो हमेशा हम लोग टी से डिनोट करते हैं। चलिए हम लोग इसको टी से डिनोट करते हैं और हम लोग पहले देख रहे हैं अनुकूल के लिए अर्थात डाउन stream के लिए। तो हम इसके टी को, समय को जो है टी और हम लोग यहाँ पर शॉर्ट में डी लिख लेते हैं दोस्तों, ताकि आपको ध्यान रहे कि ये डाउन stream के बारे में बोला जा रहा है, अर्थात अनुकूल गति के बारे में बताया जा रहा है। इस कंडीशन में दूरी सॉरी समय बराबर क्या हो जाएगा, दूरी, दूरी को आप डी मान सकते हैं, दूरी बटा चाल। चाल क्या होगा दोस्तों, चाल अभी भी हमने आपको बताया था कि जब कोई नाव जो है किसी धारा के अनुकूल दिशा में चल रही हो तो उस कंडीशन में जो है चाल जो है वो x plus y हो जाएगा, जहां x जो है वो नाव का स्पीड है तथा y जो है वो धारा का स्पीड है। ठीक है दोस्तों, ठीक उसी तरह से हम लोग चलते हैं अप stream के लिए। अप stream के को हम लोग यहाँ पर टी यूपी लिख देते हैं ताकि आपको समझ में आए, यूपी या फिर यू भी लिख सकते हैं आप दोस्तों, बस आपको ध्यान रखना है। इसके बराबर क्या हो जाएगा, दूरी बटा चाल। चाल यहाँ क्या हो जाएगा, x minus Y. ठीक है, चलिए अब हम लोग इस सारे कंडीशन को जो है हम लोग एग्जाम्पल के द्वारा समझते हैं। ये हो गया क्या, अनुकूल गति में, अनुकूल दिशा में जब चल रही है। ये समय हो गया कब, जब प्रतिकूल दिशा में चल रही है। अब मान लीजिए कोई नाव जो है वो किसी नदी को, मान लीजिए कोई एक नदी है उसमें जा रही है। पहली बार जो है वो नाव पूरी गति के एक छोर से दूसरे छोर तक गई और वापस उस छोर से अपने पहले प्रारंभिक स्थान तक लौट गई। तो इस कंडीशन में समय क्या हो जाएगा, टाइम इस कंडीशन में क्या हो जाएगा, इस कंडीशन के लिए टोटल टाइम हो जाएगा। पहले अगर अनुकूल दिशा में चल रही है तो अनुकूल दिशा में चलेगी तो d बटा x plus y plus, अब प्रतिकूल में लौटेगी तो प्रतिकूल दिशा हो जाएगी, तो उस कंडीशन में d बटा x minus Y. ये टोटल समय हो गया जब कोई नाव जो है किसी गति को जब कोई नाव जो है किसी नदी को पार करके वापस लौटती है। ठीक है दोस्तों, अब चलिए हम लोग एग्जाम्पल देखते हैं। देखिए दोस्तों, हम लोग बेसिक क्वेश्चन से उठाते हैं और क्वेश्चन के हाई लेवल तक जाते हैं। पहला क्वेश्चन बोल रहा है, एक नाव को धारा के साथ 64 किलोमीटर की दूरी तय करने में कितना समय लगेगा यदि शांत जल में नाव की चाल 13 किलोमीटर प्रति घंटा हो तथा धारा की चाल जो है वो 3 किलोमीटर प्रति घंटा हो। चलिए दोस्तों, हम लोग फटाक से इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो t बराबर समय बराबर क्या हो जाएगा, चूंकि ये धारा के साथ जा रहा है, अर्थात कहने का तात्पर्य है कि ये डाउन stream है, अर्थात अनुकूल दिशा में चल रहा है, तो इसको हम लोग TD लिख सकते हैं। तो दूरी बटा चाल। अब सोचिए दोस्तों चाल क्या होगा। अभी अभी हमने आपको बताया था कि जब अनुकूल दिशा में जा रहे हो, नाव धारा के साथ जा रही हो, तो x plus y होता है, अर्थात नाव की चाल प्लस धारा की चाल। नाव की चाल 13 है और धारा की चाल 3 है, अर्थात 64/16 अर्थात 4 आवर का टाइम इसे लगेगा। चलिए दोस्तों अब देखते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन, अगला एग्जाम्पल। दोस्तों इस चैप्टर से रिलेटेड आपको एग्जाम में प्री एग्जाम में क्वेश्चन का लेवल बहुत टफ नहीं होता है। कभी कभी क्वेश्चन पूछते भी हैं और कभी नहीं भी पूछते हैं, लेकिन मेंस सीजीएल मेंस में इस चैप्टर से रिलेटेड हमेशा 2 या 3 क्वेश्चन होते ही हैं। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं कि एग्जाम में आखिर इस चैप्टर का क्या लेवल पूछा जाता है। तो पहला क्वेश्चन देखिए जो कि एग्जाम में पूछा गया, सॉरी ये दूसरा क्वेश्चन है जो कि एग्जाम में पूछा गया है, ये सीजीएल 2017 के प्री पेपर में पूछा गया है। क्वेश्चन देखिए, बोल रहा है एक नाव 40 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से की गति से एक निश्चित दूरी पर जाती है और 24 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से उसी दूरी पर वापस आती है, तो कुल यात्रा के लिए उसकी औसत गति क्या है। तो याद होगा दोस्तों, हमने आपको समय और दूरी चैप्टर में आपको बताया था कि औसत गति बराबर तय की गई कुल दूरी बटा तय करने में लगा हुआ कुल समय होता है। साथ ही साथ हमने आपको एक सूत्र भी बताया था कि औसत गति बराबर 2xy बटा x plus y होता है। ये ट्रिक भी हमने आपको बताया था। तो इसी ट्रिक का यूज करते हैं और इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो औसत गति बराबर क्या हो जाएगा, 2 × 40 × 24 बटा x plus y, 40 plus 24 अर्थात 64। चलिए हम लोग इसको काट लेते हैं। 8 5 40, 8 8 8 64, 8 3 24, 5 3 15, 15 दूनी 30, 30 किलोमीटर प्रति घंटा इसकी औसत गति है। इसी तरह के इसी लेवल का क्वेश्चन दोस्तों आपको एग्जाम में पूछते हैं मोस्टली। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन बोल रहा है एक नाव की चाल धारा के अनुकूल में 18 किलोमीटर प्रति घंटा है तथा प्रतिकूल में 14 किलोमीटर प्रति घंटा है। शांत जल में नाव तथा धारा की चाल ज्ञात करना है। दोस्तों इसमें आपको अनुकूल अर्थात डाउन stream दिया हुआ है और प्रतिकूल अर्थात अप stream की चाल दी हुई है। जब आप इसको लॉन्ग मेथड में बनाएंगे तो कहने का तात्पर्य है कि x plus y का मान दिया हुआ है जो कि 18 है और x minus y का मान दिया हुआ है जो कि 14 है और हमें अलग अलग x और y का मान पूछ रहा है। तो आप फटाक से दोनों कैलकुलेशन लिखेंगे, इसको सॉल्व करने के पीछे भागेंगे, लेकिन ऐसा करने की जरूरत नहीं है। इसके लिए एक शॉर्ट ट्रिक है दोस्तों। जब आपको नाव की चाल पूछा जाए तो नाव की चाल बराबर हो जाएगा, अगर हम लोग मान लेते हैं कि अनुकूल अनुकूल दिशा में इसकी गति जो है x है और प्रतिकूल के लिए ये y है, तो x plus y बटा 2। जबकि यदि धारा की चाल पूछी जाए, धारा की चाल के लिए पूछी जाए तो x minus y बटा 2। ये दो ट्रिक है दोस्तों जो कि बहुत ही आसानी से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पर x जो है, दोबारा मैं दोहरा रही हूँ ऐसे, तो ये यहाँ जो x है वो अनुकूल की गति है, y जो है वो प्रतिकूल की गति है। कहने के तात्पर्य है ये डाउन stream है और ये अप stream है। तो चलिए हम लोग इस ट्रिक का प्रयोग करते हैं और फटाक से इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो हमसे पहले शांत जल में नाव की चाल पूछ रहा है, तो नाव की चाल क्या हो जाएगी, नाव की चाल बराबर x plus Y बटा 2 अर्थात 18 प्लस 14 बटा 2। चलिए हम लोग इसको फटाक से सॉल्व कर लेते हैं। 32 बटा 2 अर्थात 16 किलोमीटर प्रति घंटा, ये हो गई नाव की चाल। जबकि यदि धारा की चाल हमें पूछेगा तो धारा बराबर क्या हो जाएगा, x minus Y बटा की चाल बराबर x minus Y अर्थात 18 माइनस 14 बटा 2 अर्थात 4 बटा 2 अर्थात 2 किलोमीटर प्रति घंटा, ये हो जाएगा धारा का चाल। देखिए दोस्तों, हमें कोई भी इक्वेशन सॉल्व नहीं किया, फटाक से दोनों चाल को जोड़ो और 2 से भाग दे दिया, क्योंकि बहुत ही आसान है। आप चाहे तो ये कैलकुलेशन अपने माइंड में भी कर सकते हैं, यहाँ लिखने की भी जरूरत नहीं होगी। आप इस क्वेश्चन को मुश्किल से 2 सेकंड के अंदर सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों देखते हैं अब हम लोग अगला एग्जाम्पल। देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन हाजिर है। बोला एक नाव धारा के अनुकूल, अनुकूल के लिए मैंने डी लिख दिया ताकि कुछ कुछ लोगों को हिंदी नहीं समझ में आती तो नहीं समझ में आए। एक नाव धारा के अनुकूल अर्थात डी 93 किलोमीटर की दूरी 4.5 आवर में घंटे में तय करती है, लेकिन यह धारा के प्रतिकूल अर्थात अप stream जो है 105 किलोमीटर की दूरी 6 घंटे 18 मिनट में तय करती है। तो धारा की चाल ज्ञात करना है। तो चलिए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। पहले कंडीशन के लिए क्या हो जाएगा दोस्तों, डाउन stream के लिए जब धारा जो है वो डाउन stream में है तो उस कंडीशन में क्या हो जाएगा, दूरी बटा 93 किलोमीटर है, सॉरी 93 बटा दूरी बटा टाइम। ये हम लोग चाल निकाल रहे हैं, स्पीड निकाल रहे हैं डाउन stream के लिए, तो दूरी बटा समय, समय कितना घंटा में तय कर रहा है, 4.5 घंटे में, अर्थात 4.5 पॉइंट को ऊपर भेज देते हैं, 0 हो जाएगा। जब हम लोग इसको काटेंगे तो 5 से कट जाए, सॉरी 15 से कट जाएगा, 15 3 और 6 2 अर्थात 62/3 किलोमीटर प्रति घंटा। ये हो गया डाउन stream के लिए। लेकिन अब हम लोग दे रहे हैं दूसरा अप stream के लिए। तो चलिए अब हम लोग अप stream के लिए निकालते हैं। अप stream में बोल रहा है कि 105 किलोमीटर की दूरी 6 घंटे 18 मिनट में तय करती है। दोस्तों हम लोग पहले समय को पूरे एक फॉर्मेट में ले आते हैं, सभी को हम लोग घंटा में ले आते हैं। तो 6 घंटा है 18, 18/60 हो जाएगा घंटा। कुछ कट करते हैं हम लोग तो 6 6 से कट जाएगा ये, 6 3 18, 6 2 60, 60 63/10, 63/10 घंटा। ठीक है दोस्तों, चलिए दूरी अर्थात 105 बटा समय, समय कितना है 63/10, जो कि अभी हमने लाया 10 नीचे है तो 10 ऊपर चला जाएगा। चलिए हम लोग इसको सॉल्व कर लेते हैं। ये 21 से कट रहा है, 21 3 63, 21 5 105 अर्थात 50/3। ये हो गया अप stream में चाल। अब हमने डाउन stream की चाल निकाल लिया, अब हमने अप stream की चाल निकाल लिया। अब हमें क्या पूछा जा रहा है, धारा की चाल ज्ञात करना है। दोस्तों अभी अभी हमने आपको बताया था, जब हमें अप stream की चाल मालूम हो, हमें डाउन stream की चाल मालूम हो और हमसे यदि नाव की चाल पूछी जाए तो दोनों को जोड़ के बटा 2 करते हैं, लेकिन जब धारा की चाल पूछी जाए तो दोनों को घटा के बटा 2 करते हैं। तो चलिए हम लोग निकाल लेते हैं धारा की चाल। धारा की चाल क्या हो जाएगी, आपको याद है x minus Y बटा 2, अर्थात x जो है वो नाव डाउन stream था, डाउन stream बटा अप stream अर्थात 62/3 माइनस 50/3। जब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा 4 किलोमीटर प्रति घंटा। ये आपके लिए धारा की चाल हो गई। दोस्तों आज के सफ़र को हम लोग यहीं पे समाप्त करते हैं। हम लोग फिर मिलेंगे नए नए टॉपिक्स के साथ, नए नए क्वेश्चंस के साथ और नए नए ट्रिक्स के साथ। इसी तरह के नए नए और छोटे छोटे तरीकों को सीखने के लिए यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके।